दोस्तों आगे का ताना हम इस प्रकार से बनाते हैं, आइए देखते हैं। यहाँ से हमें फिर से ये इसी प्रकार से गुंडी लगानी है। ये डबल गुंडी है, देखिए आप इस प्रकार से डालकर ऐसे लगा सकते हो। ये देखिए मैंने ये गुंडी लगा ली है। और अगर ये रस्सी थोड़ी बहुत ढीली है तो उसको खींच कर टाइट कर दीजिए, थोड़ा बहुत ज़्यादा टाइट मत करना, नहीं तो चारपाई बुनने में आपको दिक्कत आएगी। और इस साइड में भी आपको इस प्रकार से ये देखिए यहाँ पे ये गुंडी डाल देनी है। और दावन के लिए हमें जगह बनानी है, तो यहाँ पे हम केवल दो रस्सी लेंगे। ये देखिए हमने दो रस्सी यहाँ पे ले ली है। और अब इसको यह देख दो रस्सी हो गई है। अब वापस यहाँ पे इस साइड में फिर से ये इसी प्रकार से गुंडी लगाएंगे। तो आप अगर mere channel par पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो पूरा देखें। तो ये देखिए हमने यहाँ पे ये वाइन डावन लगा ली है और इसके आगे से ये फिर से हम गुंडी लगा रहे हैं। तो इस प्रकार से बीच बीच में हमें दावन लगानी है, ये याद रखना है। ये देखिए अब यहाँ पे भी गुंडी लगा लेते हैं। दोस्तों आपका सपोर्ट मेरे लिए बहुत अहमियत रखता है, इसलिए आप तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ आपका। मेरा सपोर्ट कीजिए और मेरा ये वीडियो पूरा देखें और mere channel par सभी वीडियो देखें। यहाँ पे हम देखिए ये डबल बार आंटी लगा रहे हैं क्योंकि हमें यहाँ पे बीच में जगह नहीं रहनी चाहिए। तो ये देखिए इसलिए मैंने यहाँ पे डबल आंटी लगाई है, फिर गुंडी लगाई डबल आंटी लगाने के बाद, जिससे कि हमारे यहाँ पे बीच में जगह नहीं दिखाई देगी और पाइप नहीं दिखाई देगी। ये देखिए एक आंटी और ये दूसरी, इस प्रकार से लेनी है जिससे ये बीच में जगह है ना वो कम हो जाती है। और फिर यहाँ पे हम आगे से और भी ये गुंडी लगा लेते हैं। तो हमें इसमें एक बात का ध्यान रखना है कि छः गुंडी और छः रस्सी और दो रस्सी चलानी है, जिसमें दो रस्सी में बीच में दावन आ जाएगी और फिर छः रस्सी चला कर फिर दो रस्सी चलानी है, जिससे बीच बीच में दावन हम आराम से लगा सकेंगे। तो आप देखिए यहाँ पे ये वापस उसी प्रकार से गुंडी लगाते हैं। तो अगर आपको ये ताना समझ में आ चुका है तो मेरे को कमेंट कीजिए, मैं आगे की चारपाई स्टार्ट करूँ और उसका वीडियो पूरा शुरू से लेके लास्ट तक स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊं, अलग-अलग पार्ट में बताऊंगा। तो आप मेरे सारे वीडियो आप देखें, mere channel को चेक करें, आपको चारपाई के बारे में बहुत सारे वीडियो मिलेंगे। तो अगर मेरा वीडियो पसंद आता है आपको तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन दबा दें और ऑल पे सेलेक्ट कर ले ताकि मैं अगला वीडियो अपलोड करूं तो आपके पास सबसे पहले आ जाए और आपको चारपाई बनने में कोई परेशानी ना आए। अगर कोई तकलीफ आती है, कोई दिक्कत आ रही है तो आप मेरे को कमेंट कीजिए, मैं आपका उसमें सॉल्यूशन करूंगा। तो अब ये देखिए हमें फिर वापस यहाँ पे दो लगा रहे हैं, ये देखिए यहाँ पे, क्योंकि हमें बीच में दावन लगानी है और वो छः रस्सी हो चुकी है। तो इस प्रकार से आप भी ये आसानी से बना सकते हो।
अब देखिए आप इस प्रकार से ये लगा ली है और अब इस साइड में भी इसी प्रकार से ये ताना बनाना है। तो ताना बनाना बहुत सरल काम है, चारपाई का सबसे सरल काम है ताना बनाना। तो आप ताना बनाना तो सीख ही गए होंगे, और अगर आपको फिर भी दिक्कत आ रही है तो आप मेरे को कमेंट कीजिए, मैं इससे भी सरल भाषा में और सरल तरीके से सिखाने की कोशिश करूँगा। अब ये देखिए मैंने दावन लगा ली है और उसके आगे से ये वापस गुंडी लगा ली, जिससे बीच बीच में दावन आ जाती है और गुंडी लगाकर हम ये रस्सी लगा लेते हैं। तो ये चारपाई दिखने में भी अच्छी दिखाई देगी और बनाई भी अच्छी जाएगी और बहुत सुंदर चारपाई बनेगी।